नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल Knowledge House में। ये तो आप जानते ही होंगे कि चाहे इंसान हो या जानवर, हम सभी अपने फूड यानी कि खाने के लिए किसी और जीव या वनस्पतियों पर निर्भर करते हैं और आमतौर पर फूड चेन में सबसे ऊपर के जीव अपने नीचे के लोगों पर हावी होते हैं। लेकिन इस दुनिया में कभी भी कुछ भी हो सकता है। और बात करें जंगल में रहने वाले जंगली जानवरों की, तो भाई साहब ये तो हमेशा से ही हम इंसानों को हैरान करते आए हैं। तो आज हम आपको कुछ ऐसे रोमांचक शिकार बताने वाले हैं जहां शिकारी अपना शिकार को करने में असफल देखा गया है और उसके मुंह से निवाला आते आते उसके मुंह से छीन जाता है। तो आगे बढ़ने से पहले जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको हमारे नए वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और शेयर तो करना ही है, इसमें कहने को क्या बात है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों, शिकार खुद को मौत के मुंह से बचाने के लिए हर संभव कोशिश करता है और शायद उसकी यही शिद्दत होती है कि कभी वह अपनी शारीरिक ताकत से तो कभी अपनी बुद्धि के बल से अपने शिकारी को मात देकर बच निकलता है। Number one, lion versus buffalo. दोस्तों, ये तो हम सभी बचपन से जानते हैं कि शेर जंगल का राजा है और उसके सामने आने से बड़े-बड़े जानवर भी घबरा जाता है। अगर शेर किसी जानवर पर हमला कर दे तो उस जानवर का बच पाना लगभग नामुमकिन होता है। जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं कि यहाँ पर एक अकेली भैंस को देखकर शेरों के झुंड ने उस पर हमला कर दिया और उसे बुरी तरह घायल कर दिया। एक शेर ने अकेले ही अपने दांत उस भैंस के पिछले हिस्से में गड़ा दिए और अपने पंजों की ताकत से उसे जमीन पर गिरा दिया। भैंस उस शेर के हमले से घायल होकर वहीं बैठ जाती है और इस भैंस को भी ये एहसास हो जाता है कि उसका बच पाना अब बेहद मुश्किल है। लेकिन उसी वक्त वहां पर भैंस के झुंड के कुछ साथी आ जाते हैं और अपने बड़े-बड़े सींगों से शेर पर हमला कर देते हैं। एक भैंसा अपने सींगों में शेर को फंसाकर उसे हवा में ऊपर उछाल देता है। भैंसे का ये दमदार वार देखकर शेर घबराकर भाग जाता है और उस घायल भैंस की जान बच जाती है। तो देखा आपने कैसे भैंसों ने साबित कर दिया कि एकता में बड़ी ताकत होती है और एकता से शेर जैसे खूंखार जानवर को भी हराया जा सकता है। नंबर टू पर है wild dogs versus wildebeest, जहां पर जैसा कि आप देख रहे हैं कि कुछ जंगली कुत्तों ने मादा wildebeest और उसके बच्चे को घेर लिया है। ये जंगली कुत्तों का झुंड उस wildebeest के बच्चों का शिकार करना चाहता है, लेकिन मादा wildebeest अपने बच्चे को अकेला छोड़कर जाने को तैयार नहीं है और वो इन कुत्तों के झुंड का डटकर सामना कर रही हैं। जंगली कुत्ते इस wildebeest के बच्चे को अपना शिकार बनाने की हर संभव कोशिश करते हैं, पर हर बार मादा wildebeests उनके इरादे को नाकाम कर देती हैं। अगर जंगली कुत्ते चाहे तो झुंड में वो बड़े-बड़े जानवर को अपने नुकीले दांत गराकर मार सकते हैं, पर यहाँ मादा wildebeests के हौसले के आगे उनकी एक न चली। मादा wildebeest का अपने बच्चों की रक्षा के लिए आक्रामक रूप देखकर कुत्तों ने वहां से निकल जाना ही बेहतर समझा, क्योंकि उन्हें समझ आ गया कि यहाँ उनकी दाल नहीं गलने वाली है और मादा वाइल्ड बीस्ट्स अपने बच्चे को छोड़कर कहीं नहीं जाने वाली। या हमने एक माँ का अपने बच्चे के लिए समर्पित प्रेम देखा, जो अपनी जान की परवाह किए बगैर अपने बच्चों को बचाने के लिए जंगली कुत्तों के पूरे झुंड से अकेले ही भिड़ पड़ी। अगला शिकार है लायन वर्सेस हाइना का। दोस्तों, यहाँ बात जंगल के राजा की हो रही है, जो इस समय खुद हाइना के झुंड का शिकार बनने वाला है। ऐसे तो शेर बड़े बड़े जानवरों को मार गिराने के लिए अकेला ही काफ़ी होता है, पर अगर बात हाइना के झुंड की हो तो शेर भी यहाँ कमज़ोर महसूस करने लगता है। हाइना अगर झुंड में शिकार करने के लिए निकले तो उनके सामने कोई नहीं टिक सकता, फिर चाहे वो शेर ही क्यों ना हो। तो यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। एक शेर को अकेला देखकर हाइना के झुंड ने उस पर हमला कर दिया, पर शेर भी आसानी से हार मानने को तैयार नहीं है और वो हाइना को बराबर की टक्कर देता है। हाइना हर तरफ़ से शेर पर हमला करते हैं और शेर भी अपने पंजों की ताकत से उनके वार का पलटवार करते हैं। तभी वहाँ पर शेर का एक साथी आ जाता है जो अचानक हाइना के झुंड पर हमला कर देता है। एक साथ दो शेरों के देखकर हाइना घबरा जाते हैं और इधर उधर जान बचाकर भागने लगते हैं। हाइना शेर के शिकार का ख्याल छोड़कर वहाँ से भाग जाना ही ठीक समझते हैं, नहीं तो कहीं शिकार करने के चक्कर में खुद इन दो शेरों का निवाला ना बन जाए, है ना? नंबर फोर पर देखिए एलिफेंट और लायन की फाइट। यहाँ पर जंगल से गुजर रहे एक भैंसों के झुंड पर शेर का एक झुंड अपनी निगाहें जमा कर बैठे हैं। आज शेरों का मूड कुछ बड़ी और ज़बरदस्त दावत उड़ाने का है। इस बात से शायद ये भैंसों का झुंड बिल्कुल अनजान है कि उन पर खतरनाक शिकारियों का हमला होने वाला है और वो अपनी मंजिल की तरफ़ अपनी धुन में बेखौफ आगे बढ़ रही हैं। तभी शेर सही मौका देखकर भैंसों के झुंड पर हमला कर देता है और एक भैंस को झुंड से अलग करने में कामयाब हो जाता है। एक बेचारी अकेली भैंस को चार शेर घेर लेते हैं और एक शेर उसकी पीठ पर चढ़कर उसे काटना शुरू कर देता है। शेर इस भैंस पर चारों तरफ़ से हमला कर अपने दांत और पंजे भैंस के शरीर में गड़ा देता है और भैंस को घायल कर देता है। तभी अचानक शेरों के झुंड पर एक हाथी हमला कर देता है और शेरों को उस भैंस को छोड़कर भागने पर मजबूर कर देता है। हाथी का उग्र रूप देखकर शेर भी भाग जाने में अपनी भलाई समझते हैं और भैंस भी हाथी का शुक्रिया अदा करने के लिए उनकी तरफ़ दौड़कर चली जाती है। नंबर फाइव पर हाइना वर्सेस वाइल्ड बीस्ट को देखते हैं। यहाँ पर एक मादा वाइल्ड बीस्ट ने अपने बच्चे को अभी जन्म दिया है और वो उसे खड़ा कर चलने के लिए प्रोत्साहित कर रही हैं। वाइल्ड बीस्ट्स का बच्चा भी अपने माँ के साथ उठकर चलने की हर संभव कोशिश कर रहा है। शुरुआत में थोड़ा लड़खड़ाने के बाद फिर धीरे धीरे चलना और फिर दौड़ लगाना भी शुरू कर दिया है। शायद उत्साह में यह बच्चा अपनी माँ से काफ़ी दूर निकल जाता है और बदकिस्मती से हाइना के झुंड की नज़र उस बच्चे पर पड़ जाती है और इस बच्चे को देखते ही हाइना के मुँह में पानी आने लगते हैं और बिना एक सेकेंड वेस्ट किए हाइना का झुंड बच्चे पर हमला कर देते हैं। बच्चा अभी काफ़ी छोटा है और इसका हाइना के झुंड से बच पाना लगभग नामुमकिन है। पर तभी वहाँ एक शेर हीरो की तरह आ जाता है और Hyena के झुंड पर हमला कर उन्हें खदेड़ देता है और wildebeest के बच्चे की जान बचा लेता है। जंगल में ऐसे काम भी देखने को मिलता है जब एक शिकारी अपने शिकार की जान किसी दूसरे शिकारी से बचाए। wildebeest का बच्चा भी शेर के पास पहुंचकर खुद को सुरक्षित महसूस करता है। आपको भी विश्वास नहीं हो रहा है ना? तो दोस्तों, ये थे कुछ ऐसे जंगल में होने वाले शिकार जिसमें देखा गया कि कैसे शिकारियों के मुँह से उनका निवाला छिन गया और शिकारी जिसे अपना आसान शिकार समझ रहे थे उसी ने उनको खदेड़ दिया। जाने से पहले प्लीज लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में।